नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
सामूहिक पाप बढ़ने से ही कोरोना जैसी महामारी आती है। यह उद्गार परम पूज्य आचार्य देवनंदी जी महाराज के परम शिष्य परम पूज्य मुनिश्री जयकीर्ति जी गुरुदेव ने अपने उद्बोधन में श्री सेनगण दिगंबर जैन मंदिर nagpur के सन्मति भवन में कहा। उन्होंने आगे कहा, महामारी यानी बहुत बड़े पैमाने एवं जन समूह में रोग फैला होकर पीड़ितों का तीव्रता से प्राण निकलना, सामूहिक पूजन करने से जो पुण्य प्राप्त होता है उससे सब आबाद हो जाते हैं। उदाहरण के तौर पर यदि सोचे तो ऑस्ट्रेलिया में जंगलों में आग लगने से तकरीबन डेढ़ अरब जीवों की हानि हुई थी। यह सब अपने ही किए कर्म का फल होता है। जैन धर्म में जो जैसा कर्म करता है उसे वैसा ही फल प्राप्त होता है। एक बार कुछ साधुओं का संघ सम्मेद शिखर यात्रा के लिए जा रहा था। रास्ते में कुछ लोगों ने उनकी निंदा की और उन्हें गालियां दी। साधुओं ने तो प्रतिक्रिया नहीं दी, लेकिन उन आलोचकों को आगे जाकर इस दुर्व्यवहार का बहुत बुरा फल भुगतना पड़ा। प्रवचन के पश्चात जैन मंदिर के सभी ट्रस्टियों को आगे के कार्यक्रमों और प्रवचनों के बारे में श्रद्धालुओं को जानकारी देने की अपील अध्यक्ष सतीश जैन पेंढारी ने की। भारत रत्न लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि देने के लिए nagpur शहर में पहली बार एक ऐसा कार्यक्रम रखा गया जिस कार्यक्रम में शहर के सभी सुप्रसिद्ध सिंगर एवं संगीतकारों ने एक मंच पर आकर कंठ कोकिला लता मंगेशकर की यादों में गीत गाकर सभी को मंत्रमुग्ध कर दिया। इस कार्यक्रम का आयोजन कविवर्य सुरेश भट्ट सभागृह हॉल में हुआ। इस कार्यक्रम में श्रद्धांजलि देने महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायक मोहन मते, विकास कुंभारे, कांग्रेस से गिरीश पांडव, ताजाबाद कमेटी के चेयरमैन प्यारे खान, प्रमोद तभाने व नगरसेवक नागेश सहारे आदि मान्यवर उपस्थित थे। इस कार्यक्रम में लता मंगेशकर के गीतों में स्वर मिलाकर सुप्रसिद्ध गायकों ने सबको मंत्रमुग्ध कर दिया। इन गायक गायिकाओं में सुरभि ढोमने, नंदिनी घटाटे, आकांक्षा नगरकर, मंजरी अय्यर, गौरी शिंदे, स्नेहा डोंगरे, सागर मधुमटके, सुनील वाघमारे, राजू व्यास तथा सुनील गजभिये का समावेश था और सभी कलाकारों ने अपनी सुरीली आवाज़ से सबका मन मोह लिया। पवन मानवटकर, पंकज सिंह, अब्दुल जहीर, अमर शेंडे, गौरव ताकसांडे, रॉबिन, रघुनंदन परसतवार, संजय बारापात्रे, विक्रम जोशी, सूरज मोगरे, पंकज यादव, प्रशांत खंडारे तथा सचिन ढुमने ने विभिन्न वाद्य यंत्रों पर संगत की। आजकल टेक्नोलॉजी के ज़माने में वर्चुअल डिजिटल एसेट्स विशेष रूप से क्रिप्टो करेंसी में लेन देन में अभूतपूर्व वृद्धि हुई है। इन लेन देन के परिणाम और आवृत्ति ने एक विशिष्ट कर व्यवस्था प्रदान करना अनिवार्य बना दिया है। तदनुसार क्रिप्टो मुद्रा सहित वीडीए के कराधान के लिए बजट 2022 में यह प्रस्ताव पारित किया गया है कि क्रिप्टो करेंसी सहित किसी भी प्रकार के वीडीए के हस्तांतरण से आय पर 30% कर लगाया जाएगा। लेकिन साथ ही हैरान करने वाली बात तो यह है कि यह कदम क्रिप्टो मुद्रा को मुद्रा की कानूनी स्थिति या दर्जा नहीं देता है, लेकिन केवल इसे वर्चुअल डिजिटल संपत्ति के रूप में माना जा सकता है।
प्रसिद्ध टैक्स गुरु सीए डॉक्टर गिरीश आहूजा ने जीआईटीओ nagpur द्वारा आयोजित बजट विश्लेषण पर एक वेबिनार को संबोधित करते हुए अपने विचार व्यक्त किए। उन्होंने आगे कहा कि वर्चुअल डिजिटल एसेट में क्रिप्टो करेंसी के साथ-साथ अन्य प्रकार की डिजिटल संपत्ति भी शामिल है। हालांकि बजट 2022 में कराधान का जिक्र जरूर किया गया है, लेकिन क्रिप्टो करेंसी की वैधता पर व्यापारियों और विशेषज्ञों को संदेह है, क्योंकि किसी चीज पर कर लगाना इसे कानूनी नहीं बना सकता है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में हुडकेश्वर पुलिस स्टेशन में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें पुलिसकर्मियों ने रक्तदान कर अपने सामाजिक दायित्व का निर्वाह किया। पुलिस उपायुक्त नूरुल हसन, सहायक पुलिस आयुक्त गणेश बिरादर, वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक सार्थक नेहते एवं अपराध शाखा के निरीक्षक चित्तरंजन चांदुरे के मार्गदर्शन में आयोजित इस रक्तदान शिविर में पुलिसकर्मियों के अलावा नागरिकों ने भी रक्तदान किया। समस्त रक्तदाताओं को पुष्पगुच्छ, डोनर कार्ड, प्रशस्ति पत्र प्रदान कर उन्हें सम्मानित किया गया। शिविर में जीएसके ब्लड सेंटर के चिकित्सक तथा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन maharashtra के ब्लड डोनेशन कमेटी के सदस्य डॉक्टर आशीष खंडेलवाल, डॉक्टर श्वेता खंडेलवाल एवं उनकी टीम ने सेवाएं दी। कार्यक्रम में पुलिस उपनिरीक्षक सत्यवान कदम एवं कलामंच के संयोजक नरेंद्र सतीजा की प्रमुख उपस्थिति रही। हाल ही में मध्य रेल के महाप्रबंधक अनिल कुमार लाहोटी ने मुंबई, nagpur, पुणे, सोलापुर और भुसावल मंडल के दो-दो कर्मचारी, इस तरह कुल मिलाकर 10 कर्मचारियों को महाप्रबंधक सुरक्षा पुरस्कार प्रदान किया। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस मुंबई में आयोजित एक समारोह में ड्यूटी के दौरान उनकी सतर्कता, अप्रिय घटनाओं को रोकने में उनके अपार योगदान और जनवरी 2022 के दौरान ट्रेन संचालन में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए इन कर्मचारियों को पुरस्कार दिए गए। इस पुरस्कार में एक पदक, प्रशस्ति प्रमाण पत्र, अनुकरणीय सुरक्षा कार्य का एक प्रशस्ति पत्र और 2000 रुपये नकद का समावेश है। nagpur मंडल के महाप्रबंधक सुरक्षा पुरस्कार प्राप्त दोनों कर्मचारियों ने असाधारण कुशलता से अपनी जिम्मेदारियों को निभाया। ट्रैक मेंटेनर शिवपाल कन्हैया ने 13 जनवरी 2022 को गेटमैन ड्यूटी पर कार्य करते हुए मालगाड़ी के चौथे डिब्बे में हॉट एक्सेल देखा। उन्होंने तुरंत कार्रवाई करते हुए ट्रेन को रोकने की कोशिश की और स्टेशन प्रबंधक मुल्ताई को सूचित किया। इस तरह उनकी सूझबूझ से एक संभावित दुर्घटना टल गई। की मैन सुधीर नाना ने 17 जनवरी 2022 को काम करते हुए गुजरते मालगाड़ी के पांचवें डिब्बे में हॉट एक्सेल देखा। उन्होंने ट्रेन को तुरंत रोका और स्टेशन प्रबंधक nagpur को घटना की जानकारी दी, जिससे एक बड़ी दुर्घटना टल गई। सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल के प्राइमरी सेक्शन के बच्चों ने 2 वर्ष के लंबे अंतराल के बाद स्कूल की सदन में बड़ी धूमधाम से वर्ल्ड अम्ब्रेला डे मनाया। बच्चों ने रंग बिरंगी अम्ब्रेला ड्राइंग्स के साथ अम्ब्रेला पर गीत एवं कविताएं प्रस्तुत की। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने बच्चों को छाता की कहानी सुनाई। रंग बिरंगी छतरियों के साथ विद्यार्थियों ने छतरी की आत्मकथा सुनाई। प्राइमरी कक्षा के सभी शिक्षक शिक्षिकाओं ने बच्चों का मार्गदर्शन किया।
बच्चे अपनी रंग बिरंगी छतरियों से इस तरह अपनी अपनी कृतियाँ प्रस्तुत कर रहे थे, मानो वे स्कूल के वार्षिक सम्मेलन में परफॉर्म कर रहे हो। स्कूल शुरू होने के बाद पहली बार वे किसी कार्यक्रम में भागीदारी निभा रहे थे। बच्चों का उत्साह एवं आत्मविश्वास देखने लायक था। खासकर पहली एवं दूसरी कक्षा के विद्यार्थी एडमिशन के बाद पहली बार स्कूल आए थे। बच्चों में पूरे स्कूल परिसर को देखने की उत्सुकता थी। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना करते हुए सभी सहभागी बच्चों का अभिनंदन किया। maharashtra ज्येष्ठ नागरिक महासंघ की सूचना के अनुसार राज्य सरकार की ओर से वरिष्ठ नागरिकों की कुछ प्रमुख मांगें प्रलंबित है। इस मांगों की ओर सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए अपने मांगों के प्रति सजग लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल, मालगी नगर का प्रतिनिधिमंडल विधान परिषद सदस्य एडवोकेट अभिजीत वंजारी से मिला और उन्हें वरिष्ठ नागरिकों की मांगों से अवगत कराया। विधायक वंजारी ने वरिष्ठ नागरिकों को आश्वस्त किया कि वे वरिष्ठ नागरिकों की मांगों के प्रति संबंधित विभाग से जानकारी लेकर बुजुर्गों को न्याय दिलाने का पूर्ण प्रयास करेंगे। इस अवसर पर अध्यक्ष रमेश जांगड़े, सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर, कोषाध्यक्ष कैप्टन प्रभाकर विंचुरकर, विजय नावकरकर, दिलीप गायकवाड़, मधुकर केलवतकर, पद्माकर गोटे, आनंद नासरे, भरत पटले, वासुदेव खड़से आदि उपस्थित थे। G H Raisoni college of commerce, science and technology Nagpur और G H Raisoni school of business management Nagpur द्वारा हाल ही में international knowledge partner university of technology Cambodia के संयुक्त तत्वावधान में दो दिवसीय वर्चुअल इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस एस्पायर का आयोजन किया गया। विज्ञान, तंत्रज्ञान और व्यवसाय व्यवस्थापन के नेतृत्व तथा उद्योजक आधुनिकीकरण इस विषय पर यह परिषद आयोजित की गई। यह दो दिवसीय परिषद में वाणिज्य व्यवस्थापन, तंत्रज्ञान और उद्योजकता यह विविध क्षेत्रों के नावीन्यपूर्ण और आधुनिकीकरण के अनेक पहलुओं पर जानकारी दी गई। उद्घाटन समारोह में आईआईएम nagpur के संचालक डॉक्टर भीमराया मेत्री मुख्य अतिथि, doctor Chhoeun Chanthan rector university of technology Cambodia, Hari Balachandran मुख्य निष्पादन अधिकारी आईसीटी अकादमी, सुनील रायसोनी अध्यक्ष Raisoni group of institutions, Shreyas Raisoni कार्यकारी संचालक Raisoni group of institutions, doctor Aarti Deshpande संचालिका रायसोनी बिजनेस स्कूल उद्घाटन समारोह में प्रमुखता से उपस्थित थे। परिषद के सलाहकार सदस्य, सत्र वक्ता, नियंत्रक, सहभागी, प्राध्यापक सदस्य और विद्यार्थियों ने बड़ी संख्या में सहभाग लिया। इस सत्र में युवा और गतिशील उद्यमी साहिल चावला, आनंद राज और देविका बजाज द्वारा एम्पावर एंगेज एम्ब्रेस पर एक पैनल चर्चा का आयोजन किया गया। सत्र का संचालन the people Kothari ने किया।
पश्चिम nagpur आकार नगर पुल के पास nagpur महानगर पालिका के बोर्ड कारगिल विजय मार्ग के सामने नागरिकों द्वारा वर्ष 14 फरवरी 2019 को जम्मू कश्मीर के पुलवामा में 44 मां भारती के शहीद सपूतों की स्मृति में मोमबत्ती प्रज्वलित कर एवं पुष्प वर्षा कर भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। उपस्थित मान्यवरों ने सामूहिक राष्ट्रीय गीत गाया एवं भारत माता की जय, वंदे मातरम, पुलवामा के शहीद जवान अमर रहे नारा लगाया। इस अवसर पर सुरेश चंद्र गुप्ता ने पुलवामा आतंकी हमले के बारे में बताया। बड़ी संख्या में स्थानीय महिलाओं की उपस्थिति रही। साथ ही फ्रेंड्स ज्येष्ठ नागरिक मंडल के सदस्यगण विक्रम ग्वालवंशी, विनोद बघेल, रंजना गुप्ता, जे उदय पटनायक, प्रफुल्ल खापर्डे, मेधा राजे, भाग्यश्री मंथापुरवार, सावरकर, पंडलवार, सुरेंद्र सिंह रावत, वाल्मीकि, शुक्ला, कृष्णकांत निम्बालकर, डॉक्टर आशीष चौरसिया, राहुल मुनियार, मनोज दत्ता, डी गरविन, अहिर sir, G S Shekhawat, Praveen Gadpayle, T V Amgaonkar, Kavita Gotmare, Prakash Dhoble, Sarla Patnaik, Jaya Savarkar, Sakshi Chaurasia प्रमुखता से उपस्थित थे। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
हाल ही में सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में वर्ल्ड रेडियो डे मनाया गया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने संबोधित करते हुए विद्यार्थियों से कहा कि आज इंटरनेट के ज़माने में भी लोगों के लिए बेहद खास है रेडियो। समय के साथ बहुत कुछ बदल गया। रेडियो की जगह पर घर-घर में टीवी और कंप्यूटर ने अपना खास स्थान बना लिया। लेकिन ये कहना कतई गलत नहीं है कि आज भी बहुत से लोग रेडियो सुनना ही पसंद करते हैं। दरअसल 13 फरवरी को विश्व रेडियो डे मनाया जाता है। विश्व रेडियो दिवस 13 फरवरी 2015 को पहली बार मनाया गया था। इस बार की थीम थी युवा और रेडियो। ये दिवस रेडियो के माध्यम से मनोरंजन और जानकारी, दूरदराज के लोगों के लिए संचार और लोगों को सशक्त बनाने हेतु वैश्विक उत्साह के रूप में मनाया जाता है। रेडियो विश्व का सबसे सुलभ मीडिया है। दुनिया के किसी भी कोने में रेडियो सुना जा सकता है। वे लोग जो पढ़ना लिखना नहीं जानते, रेडियो सुनकर ही सारी जानकारी और समाचार प्राप्त करते हैं। आपातकालीन परिस्थितियों में रेडियो संपर्क साधन की भूमिका भी निभाता है और लोगों को सावधान और सतर्क भी करता है। कोई भी प्राकृतिक आपदा आने पर बचाव कार्यों के दौरान रेडियो आज भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
आर्य विद्या सभा द्वारा संचालित दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय जरीपटका में प्रयोजन मूलक हिंदी व्याख्यान माला का आयोजन किया गया। व्याख्यान माला का उद्घाटन मुख्य अतिथि राष्ट्रीय सिंधी भाषा विकास परिषद, दिल्ली के पूर्व उपाध्यक्ष, आर्य विद्या सभा के उपाध्यक्ष एवं कॉलेज इंचार्ज सम्माननीय दादा घनश्यामदास कुकरेजा, कार्यक्रम अध्यक्ष महाविद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार, अतिथि वक्ता नवीन सिंह सहित समस्त प्राध्यापक गण एवं बीए बी कॉम की लगभग 80 से अधिक छात्राओं की उपस्थिति में किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि घनश्याम दास कुकरेजा ने व्याख्यानमाला में सहभागी होकर छात्राओं को प्रोत्साहित करते हुए हिंदी भाषा के तकनीकी कौशलों में निपुण होकर मास्टर्स डिग्री की ओर आगे बढ़ने की प्रेरणा दी। उनका मत था कि जब तक भाषा के साथ रोजगार नहीं जुड़ेगा तब तक भाषा की प्रगति नहीं होगी। उन्होंने आभासी मंच से केंद्र सरकार से निवेदन किया कि युवाओं का भविष्य उज्जवल करना है तो भाषा को रोजगार से जोड़ना चाहिए। कार्यक्रम के प्रथम दिन अतिथि वक्ता के रूप में Bharat heavy electricals limited Nagpur के सीनियर राजभाषा अधिकारी नवीन सिंह उपस्थित थे। इन्होंने हिंदी विज्ञापन और सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र विषय पर व्याख्यान देते हुए वर्तमान में सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र के महत्व से अवगत कराया। 810 सालाना उर्स शरीफ के मौके पर शहर की नामी गिरामी तंजीम नौजवान ने बज़्म राजा कसाबपुरा की जानिब से दो रोज महफिल सजाई गई थी। पहले दिन महिलाओं का दीनी जलसा रखा गया था। दूसरे दिन सोफी हजरत आवेश आशुई पिया की जरे सरपरस्ती में आयोजन रखा गया था। तंजीम बज़्म में राजा नौजवान कमेटी की तरफ से फातिहा खानी व लंगर की शुरुआत कुरान खानी और फैते से हुई। सभी nagpur के आशिक गरीब नवाज ने दरूदों को बरकत का फैज उठाया। हजरत आवेश ने देश में सुकून और अमन और शांति, भाईचारे के लिए दुआ की और हजरत ने फरमाया कि आज सारे हिंदुस्तान के अंदर हिंदल वली ख्वाजाए ख्वाजा का उर्स पूरे देश में बड़ी अकीदत से शान से मनाया जा रहा है। कार्यक्रम में प्रमुख रूप से जमीयतुल कुरैश के अध्यक्ष हाजी इसराइल, हाजी नसीम, हाजी जलील पटेल, हाजी जावेद इकबाल, सामाजिक कार्यकर्ता अतीक कुरैशी, हाजी वसीम, इकबाल हाजी, निजामुद्दीन, गुलाम साबरी, अल्ताफ कुरैशी, फजलुर रहमान कुरैशी, मोहम्मद शाहिद, मोहम्मद इरफान, अब्दुल रज्जाक, मोहम्मद तनवीर राजा उपस्थित थे। महफिल सजाने में साकिर भाई, सुफियान भाई, राजा भाई, समीर भाई, बिलाल भाई, मोहसिन भाई, सद्दाम भाई ने परिश्रम किया। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय जरीपटका में संगीत विभाग द्वारा अंतर महाविद्यालय ऑनलाइन देशभक्ति गीत प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत स्वर कोकिला लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि देकर मेरी आवाज सुनो मेरी आवाज सुनो इस गीत की प्रस्तुति की। मुख्य अतिथि के रूप में वसंतराव नायक कॉलेज की विभाग की प्रमुख डॉक्टर अपर्णा अग्निहोत्री उपस्थित थी।
उन्होंने विद्यार्थियों का मार्गदर्शन किया। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने मुख्य अतिथि और परीक्षकों का स्वागत करते हुए सभी स्पर्धकों को प्रोत्साहन देते हुए कहा कि जिनको पुरस्कार नहीं मिला उन्हें निराश बिल्कुल होने की जरूरत नहीं है। सभी ने बहुत अच्छा प्रयास किया है, आज नहीं पर कल तो हमारा है, ये कहकर उनका उत्साह बढ़ाया। परीक्षक के रूप में अंकिता टकले तथा डॉक्टर गिरीश चंद्रिकापुरे उपस्थित थे। दोनों ने प्रतिभागियों उनकी प्रस्तुति पर मार्गदर्शन दिया। इस प्रतियोगिता में कमला नेहरू महाविद्यालय की छात्राओं को प्रथम व द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ, जिसमें श्रेया भिसेकर को प्रथम व कल्याणी निनावे को द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ तथा सिंधु महाविद्यालय की नंदिनी तिवारी को तृतीय पुरस्कार प्राप्त हुआ। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर मोनाली मसीह द्वारा किया गया तथा परिचर्या वर्षा आगरकर द्वारा दिया गया। आभार प्रदर्शन अनिता शर्मा द्वारा किया गया। मुंबई में nagpur शहर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की समीक्षा बैठक राज्य के जल संपदा मंत्री व प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल ने बुलाई, जिसमें राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे, राज्य प्रवक्ता प्रवीण कुंटे पाटिल, राष्ट्रवादी युवक कांग्रेस के अध्यक्ष शैलेंद्र तिवारी, महिला अध्यक्ष लक्ष्मी सावरकर व निरीक्षक राजेंद्र जैन, महिला निरीक्षक वर्षा निकम, युवक निरीक्षक निखिल ठाकरे को बुलाया गया था। आने वाले मनपा चुनाव व पार्टी की शहर में स्थिति व संगठन को लेकर चर्चा की गई। जयंत पाटिल ने कहा कि शहर में राकांपा अपने दम पर सारी सीटों पर चुनाव लड़ने में सक्षम है और ज्यादा से ज्यादा युवाओं व पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ताओं को टिकट देने की बात भी जयंत पाटिल ने कही। nagpur शहर राकांपा के अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे ने इस बैठक के दौरान बताया कि आधा दर्जन से ज्यादा विभिन्न पार्टियों के नगर सेवक राकांपा से संपर्क में हैं और मनपा चुनाव में राकांपा किंग मेकर की भूमिका में रहेगी। राष्ट्रवादी युवक कांग्रेस अध्यक्ष शैलेंद्र तिवारी ने अपना रिपोर्ट भी मीटिंग में जयंत पाटिल के समक्ष प्रस्तुत किया है। शहर में बिना मास्क घूम रहे गैर जिम्मेदार लोगों पर मनपा की ओर से नियमित रूप से कार्रवाई की जा रही है। मंगलवार को मनपा की एनडीएस टीम ने बिना मास्क घूम रहे सैंतीस लोगों पर कार्रवाई करते हुए अठारह हजार पाँच सौ रुपए जुर्माना वसूल किया है। पिछले कुछ महीने में एनडीएस ने पैंतालीस हजार उनपचास लोगों पर कार्रवाई करते हुए कुल मिलाकर दो करोड़ आठ लाख चौरासी हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया है। मंगलवार को एनडीएस की टीम ने लक्ष्मीनगर जोन अंतर्गत दस, धरमपेठ जोन अंतर्गत एक, हनुमान नगर जोन अंतर्गत तीन, धंतोली जोन अंतर्गत एक, नेहरू नगर जोन अंतर्गत चार, गांधीबाग जोन अंतर्गत तीन, लकड़गंज जोन अंतर्गत एक, आशीनगर जोन अंतर्गत दस तथा मंगलवारी जोन अंतर्गत चार लोगों के खिलाफ कार्रवाई की है। nagpur महानगर पालिका की ओर से मंगलवार को शहर के छह प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की गई और उनसे पैंतीस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। मनपा की टीम ने धरमपेठ जोन अंतर्गत श्यामकर वेंचर्स इंफ्रास्ट्रक्चर और मेहाड़िया चौक धंतोली स्थित बेरर फाइनेंस लिमिटेड के खिलाफ कार्रवाई कर दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया है। धंतोली जोन के प्रभुनगर निवासी मनोज पटेल और उल्हासनगर निवासी सिद्धिविनायक बिल्डर्स के खिलाफ कार्रवाई कर पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया है। इसके साथ ही गांधीबाग जोन के अंतर्गत बचेरिया निवासी अनंता अडाडवाले से पांच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया है। मनपा की ओर से प्लास्टिक थैलियों के संदर्भ में भी कार्रवाई की गई। इस दौरान सतरंजीपुरा, तांडापेठ, चंद्रभागा नगर स्थित महादेव स्वीट से पांच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया है।
कामठी तालुका में कामगार कल्याण योजना के अंतर्गत पूर्व पालक मंत्री व एमएलसी चंद्रशेखर बावनकुले के प्रयासों से एवं भाजपा युवा नेता पंकज नागोराव साबरे एवं सामाजिक कार्यकर्ता आमिर खान के सहयोग से कामगारों को पेटी व सामग्रियों का वितरण किया गया। भाजपा कार्यकर्ताओं ने दिन रात एक एक करके इस कार्यक्रम को अंजाम दिया है। इस कार्य में मिले सहयोग के लिए कार्यकर्ताओं ने पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले व युवा नेता पंकज साबरे का आभार माना। इस मौके पर सामाजिक कार्यकर्ता शुभम ठाकरे सहित अन्य गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे। आईक्यूएसी के तहत तीन दिवसीय ऑनलाइन और ऑफलाइन अध्यापन विकास परिषद का सफल आयोजन 10 से 12 फरवरी तक किया गया। कवि कुलगुरु प्रौद्योगिकी और विज्ञान संस्थान के कालिदास सभागार में यह आयोजन हुआ। कार्यक्रम का आयोजन वास्तुकला विभाग द्वारा व्यावसायिक व्यसन में आर्किटेक्ट्स और इंजीनियरों की भूमिका विषय के तहत किया गया था। कार्यक्रम का उद्घाटन संस्था सचिव वी श्रीनिवास राव के हस्ते आभासी रूप से हुआ। समापन डॉक्टर रविंद्र बोपचे के हाथों किया गया। इस अवसर पर संस्था के कार्यकारी निदेशक वी प्रणव, प्राचार्य डॉक्टर अविनाश श्रीखंडे, समन्वयक प्रोफेसर कल्पना ठाकरे ने भाग लिया। प्रोफेसरों के ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्गदर्शन के लिए आर्किटेक्चर विभाग, किड्स इंजीनियरिंग कॉलेज रामटेक द्वारा व्यावसायिक संपादन में आर्किटेक्ट्स और इंजीनियरों की भूमिका पर तीन दिवसीय शिक्षण विकास सम्मेलन आयोजित किया गया था। सम्मेलन में महाविद्यालय की विभिन्न शाखाओं के प्राध्यापकों ने भाग लिया। इसमें 21 प्रोफेसरों ने भाग लिया। 12 विशेषज्ञ प्रोफेसरों ने विभिन्न विषयों पर मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर संस्था के सचिव वी श्रीनिवास राव ने कहा कि सम्मेलन के आयोजन से प्राध्यापकों को बेहतर मार्गदर्शन मिलेगा। ऐसे कार्यक्रम नियमित रूप से आयोजित होने चाहिए। प्राचार्य डॉक्टर अविनाश श्रीखंडे ने कहा कि शिक्षक हमेशा छात्र ही होता है। राधा कृष्ण मंदिर माड़ी के स्थापना दिवस के पावन पर कोयला श्रमिक सभा एचएमएस के केंद्रीय अध्यक्ष शिवकुमार यादव ने मंदिर प्रांगण में भारतीय सेना के वीर जवानों को सम्मान प्रतीक देकर सम्मानित किया। रविवार 13 फरवरी को राधा कृष्ण मंदिर माड़ी बाबा परिसर के चारों धाम में मंदिर के स्थापना दिवस के पावन बेला पर भगवान श्री राधे कृष्ण जी की पूजा अर्चना एवं भारतीय सेना के सेवानिवृत्त तथा शहीद वीर जवानों का सम्मान समारोह और साथ ही महाप्रसाद का भव्य आयोजन शिवकुमार यादव की अध्यक्षता में बड़े ही सौहार्दपूर्ण वातावरण में संपन्न हुआ। इस भव्य कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में क्षेत्रीय महाप्रबंधक आभाष चंद्र सिंह, गोंडेगांव उपक्षेत्रीय प्रबंधक तरुण कुमार त्रिवेदी, उपक्षेत्रीय प्रबंधक विनय कुमार सिंह, बंटी आखरे उपस्थित थे। सभी अतिथियों के हाथों से मां भारती के वीर सैनिकों को सम्मान प्रतीक देकर उनका सम्मान किया गया। साथ ही शहीद सैनिकों के परिजनों को सम्मान प्रतीक देकर उनका भी मान सम्मान बढ़ाने का अभूतपूर्व कार्य माननीय अतिथियों एवं शिवकुमार यादव द्वारा किया गया। सभी अतिथियों ने सैनिकों के सम्मान में अपने अपने विचार व्यक्त भी किए।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।